मुवी के स्टार्ट में हमें दो भाईयों को दिखाया जाता है जिन मेंसे छोड़े का नाम नेथन था जिसको प्यार से नेट कहा करते थे वो दोनों भाई चोरी छुप कर एक म्यूसियम में जाते हैं और वहाँ जाकर एक मैप चुराने की कोशिश करते हैं पर तब ही वहाँ पर तो पुलिस ओफिसर्स आ जाते हैं और वो उन दोनों भाईयों को पकट कर एक औरफन हाउस में ले जाते हैं दरासल इन दोनों के पैरेंट्स नहीं थे और वो दोनों शुरू से ही औरफन में रहा करते थे और नेट के बड़े भाई ने इस मैप को चुलाने की बहुत बार कोशिश की थी क्योंके नेट और उसका भाई पारेंट्स की खांदान से बिलॉंग करते थे और वो जो मैप था उसमें बहुत बड़े खजाने का राज चुपा हुआ था अब उस और्फन हाउस की सिस्टर पुलिस ओफिसर से ये कहती है कि नेट अभी चोटा है आप लोग इसके बड़े भाई को लेकर जा सकते हैं क्योंकि वो बार बार मना करने के बावाजूद भी चोरी किया करता था बट यहाँ पर नेट का बड़ा भाई खुद को पुलिस के हवाले नहीं करना चाहता था इसलिए अब वो यहाँ से भागने का डिसाइड करता है अब वो अपने सामान को पैख करने के बहाने अपने रूम में चाता है नेट अपने बड़े भाई से कहता है कि मैं तुम्हारे बगए नहीं रह सकता यहाँ पर नेट का बड़ा भाई उसको एक लॉकिट लाइटर और एक लेटर देता है और ये कहे कर वहां से चला जाता है कि मैं वापिस जरूर आऊंगा अब नेट अपने बड़े भाई के चाने के बाद जब वो लेटर ओपन करता है और उस पर लाइटर के रोशनी डालता है तो उसको एक मेसेज मिलता है उस लेटर में ये लिखा था कि याद रुकना हम लोग पाईरिट्स फैमली से बिलॉंग करते हैं और हम लोग जरूर मिलेंगे इसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हमें 15 साल बाद का सीन दिखा जाता है हम नेट को देखते हैं जो अब बड़ा हो किया था और वो एक बार में काम क्या करता था और साथ ही छोटी मोडी चोरी भी क्या करता था जब एक टी नेट अपने बार में काम कर रहा था तो उसके पास विक्टर नाम का एक आत्मी आता है वो उसे कहता है कि मैं तुम्हें और तुम्हारे भाई को जानता हूँ वो बताता है कि कुछ टाइम पहले मिलकर हम काम क्या करते थे लेकिन नेट को इस बारे में जानने में कोई भी दिज़स्वी नहीं थी वो विक्टर से वहां से जाने का कहता है मगर Victor जाते-जाते उसके लिए एक कार्ट छोड़ कर जाता है उस कार्ट में Victor का एट्रेस लिखा हुआ था नेकसेर में हम देखते हैं कि Net Victor के घर पर चला जाता है वो उसके घर में जा कर वही मैप देखता है जो कई साल पहले उसने और उसके भाई ने चुराने की कोशिश की थी तो तब ही वहाँ पर विक्टर भी आ जाता है विक्टर कहता है कि अगर तुमने पहले ही आना था तो मुझे तब ही पता देते यहाँ पर नेट विक्टर से कहता है कि यह तो वही मैप है जिसको ढूनने के लिए कई लोगों ने बहुत जादा महिनत की और ये एक हजाने का नक्षा है और इस मैप के रास्ते पर जा कर बहुत जादा लोगों ने अपने जान दे दी और उन्हें कुछ भी हासिल नहीं हुआ और ये एक पकवास स्टोरी थी विक्टर नेट से कहता है ये कोई पकवास स्टोरी नहीं है और मैं जानता हूँ तुम्हें और तुम्हारे भाई को इस मैप के बारे में काफी जादा इंफॉर्मेशन है फिर इसके बाद विक्टर वहाँ पर नेट को एक बुक दिखाता है उस बुक में वो एक शिप की तस्वीर दिखाता है ये शिप कोई आम शिप नहीं है बलके ये कोई बहुत ही पुरानी शिप है और इसकी कीमत 500 करोड है और तो और उस शिप में बहुत ज़दा ख़जाना भी छुपा हुआ है जिसको 18 लोगों ने मिलकर वहाँ पर चुपाया था और जब नेट को इस ख़जाने के बारे में इतनी ज़दा इंफॉर्मेशन थी तो विक्टर उसको कैसे जाने दे सकता था और अब वो उसे अपने साथ काम करने की ओफर करता है लेकिन नेट उसकी को रिजेक्ट कर देता है तो विक्टर उसे कहता है कि अगर तुम मेरा साथ दोगे तो तुम्हें तुम्हारा बड़ा भाई भी मिल सकता है नेट घर जाता है और घर जाकर अपने बड़े भाई की चीज़ों को देखने लगता है और इसके बाद वो विक्टर के साथ काम कर और दूसरी चावी हमें जल्दी चुराने होगी विक्टर नेट को बताता है कि इसके साथ की दूसरी चावी एक आक्शन कमपनी में है और बहुत जल्दी वो उस चावी को निलाम करने वाले हैं और जल्दी हमें उस चावी को वहां से चुराना होगा अब विक्टर उस कमपन पर कर रही थी और ये लड़की विक्टर की पुरानी दुश्मन पी थी अब जब वो दोनों उस चावी के लिए फाइट करी रहे थे तब ही वहां पर कुछ गार्ड्स आ जाते हैं विक्टर उन गार्ड्स का फाइदा उठाता है और वहां से चावी लेकर निकलने में काम्या कहता है कि ये तो मेरा पुराना दोस्त है यहां पर नेट को पता चलता है वो दूसरी चावी विक्टर के पास नहीं बलके फ्रेजर के पास है तो नेट विक्टर से कहता है कि तुमने मुझसे चोट क्यों बोला फ्रेजर कहती है कि शायद तुम इसके बारे में सही तरह से जानते अब जब वो दोनों आपस में बहस करी रहे होते हैं तब ही वहां से फ्रेजर वो चाबी लेकर वहां से भाग जाती है नेट फ्रेजर के पीछे भाग रहा था और फ्रेजर आगे आगे थी फ्रेजर अपनी कार में बैठ कर वहां से निकलने की कोशिश करती है मगर ने के बारे में सिर्फ नेट को ही पता है यह बात सुननी के बाद फरेजर उन दोनों के साथ काम करने के लिए तैयार हो जाती है नेट उन लोगों को बताता है कि पहुत सालों पहले उन-ठारा लोगों ने उस खजाने को चर्च में छुपाया था अब वह तीनों चर्च में जाते हैं वहाँ पर उनको चावी लगाने के जगा भी मिल जाती है वो चावी की जगा एक स्टैचू के नीचे थी अब यहाँ पर इनको यह बात नहीं पता थी कि चावी को किस साइड पर खुमाना है विक्टर बुक में पढ़ता है और कहता है कि दोरों चावियों को क्लॉक क्वाइस खुमाते हैं जिसके बाद स्टैचू के पीछे से रास्ता निकलाता है वो रास्ता एक कुफा से होकर जा रहा था फिर नेट यहां पर विक्टर से कहता है कि हमें इस रास्ते से गुजर कर एक रास्ते से नहीं बल्के दो अलग-अलग रास्तों से जाना होगा वो कुछ अच्वा के रास्टे से चाते जाते नेट और फ्रेशर एक बार में पहुँचाते हैं। यह भुँच carefully वह पर एक और सीक क्रेट रास्टा था जिसके भारे में कोई भी जो उसी क्रॉस वाली चापी से खुल सकता था फ्रेजर उस दर्वाजे को खोलने की जैसे ही कोशिश करती है तो वहाँ पर पानी भरना शुरू हो जाता है क्योंकि उस दर्वाजे को खोलने के लिए दूसरे तरवाजे पर चाबी लगा कर पहले उसे खोलना होगा जिसको विक्टर ही खोल सकता था विक्टर दूसरे साइट वाले तरवाजे को खोल ले की कोशिश कर रहा था पर तब भी वहाँ पर वही लड़की आ जाती है जिसने पहले भी विक्टर पर अटेक किया था और उन दोनों में जबरदस फाइट होने लगती है दूसरी तरफ नेट और फ्रेजर पानी में फस कए थे और वहाँ पर बेहोश होने वाले थे विक्टर उस लड़की को मार कर बेहोश कर देता है और जल्दी से उस दरवाजे में चाबी को लगा देता है इसके बाद नेट और फ्रेजर बच जाते हैं और सेफली उस दरवाजे से बाहर आ जाते हैं अब बारी थी फाइनल दरवाजे पर जाने की लेकिन कोई भी ये नहीं जानता था कि उस दरवाजे को कैसे ओपन करना है विक्टर बाहर खड़ा एक होल में से उन दोनों को देख रहा था पर तब ही वहाँ पर नेट अपना दिमाग इस्तमाल करता है वो फ्रेजर से कहता है कि जाओ और विक्टर से दूसरी चाबी लेकर आओ लेकिन विक्टर उन दोनों पर टरस नहीं करता और दूसरी चाबी देने से इνकार कर देता है लेकिन थोड़ी दियर पाद विक्टर उस चाबी को दे देता है क्योंकि उसके बास कोई और आपशन नहीं था नेट देखता है कि उस दरवाजे पर एक सिंबल बना हुआ था नेट जब उन दोनों की इसको मर्च करता है तो वो ही सिंबल बन जाता है जो उस दरवाजे पर बना हुआ था जिसकी वज़ा से वो लोग अब उस दरवाजे को भी खोल लेते हैं जब वो उस दरवाजे के अंदर एंडर होते हैं तो एंडर होते ही उन्हें तीन बड़े-बड़े पॉर्ट दिखाई देते हैं दूसरी दरफ विक्टर नेट से बार-बार पोच रहा था के खजाना मिला या नहीं नेट फ्रेजर को उपर करता है ये देखने के लिए के उन बार्ट में क्या है फ्रेजर जब देखती है तो उन बार्ट में तो बहुत सारा निमक था इसका मतलब ये था कि यहाँ पर कोई भी खजाना नहीं था तब ही वो तीनों पॉर्ट्स अचानक से तूट जाते हैं वो देखते हैं कि उन में से एक मैप निकलता है और यही मैप ही उस खजाने तक जाने का रियल मैप था अब जब नेट मैप को देख रहा था तब यह फ्रेजर उस पर गन पॉइंट कर देती है वो कहती है कि तुम्हें क्या लगता है विक्टर ने तुम्हें सब को सच बताया है वो गन को नेट के सर पर मारती है और उसको मार कर पेहोश कर देती है उस मैप को लेकर वहाँ से चली जाती है और जाते जाते उन कीस को भी ले जाती है इसके बात विक्टर नेट के पास आता है वो देखता है के नेट पे होश है जब नेट को होश आता है तो उन दोनों को पता पता चलता है के फ्रेजर उनको धोका देकर भाग चुकी है NET को जब होश आता है तो वो विक्टर से पूछता है कि मेरा भाई कहां पर है और तुम ने मुझसे क्या चुपाया है अब विक्टर उसको बताता है कि मैं और तुम्हारा भाई बहुत साल पहले ख़जाना ढूरने के लिए निकले थे जिसके लिए हमें एक बुक को चुराना था मकर हमने उस बुक को तो चुरा लिया इसके बाद जब हम वापिस आने लगी तो मोर काड़ा के लोगों ने हम पर फायर कर दिया उस फायरिंग में तुम्हारे भाई को एक बुलिट लगी जिसके वचा से उसकी तैथ हो गई ये सुनकर नेट बहुत साथा इमोशनल हो जाता है वो रोने लगता है वो विक्टर से कहता है कि तुमने मेरे भाई को मरने के लिए छोड़ दिया था और अब तुम तुबारा से उस खजाने तक पहुचने के लिए मेरा इस्तमाल कर रहे हो तो विक्टर कहता है कि ठीक है मैंने छूड बोला मगर तुम्हारा भाई भी यही चाता था कि उसके मरने के बाद तुम उसके ड्रीम को पूरा करो नेट विक्टर से कहता है कि ठीक है मैं उस खजाने तक अपने भाई के लिए जरूर चाओंगा इसके बाद हम दोनों के रास्ते अलग अलग होंगे इसके बाद हम फ्रेजर को प्रेट और उसके बास के साथ देखते हैं यानि के फ्रेजर इन दोनों के लिए काम कर रही थी अब जो प्रेट का बास था वो प्रेट से कहता है कि आज के बाद तुम फ्रेजर के अंडर काम करोगी और इसके बाद प्रेट का बास अपने पूरे टीम को ले कर खजाने की तलाश में प्लेन में बैट कर निकल जाते हैं और वो अपने साथ जरूरत के सामान को भे ले लेते हैं प्लेन में बैठा प्रेट का बॉस सबसे यही कह रहा था कि वो खजाना मेरा था और वो कई साल पहले मेरे खांदान से गुम हो गया था लेकिन तभी प्रेट अचानक से आकर पीछे से अपने बास का गला कार देती है बास को मारने के बाद फ्रेजर अब ये समझ आती है कि ये उसको भी मार देगी इसलिए वो अपनी चान बचाने के लिए प्लेंज में जो कार थी उसमें छुप जाती है इस पर ब्रेट अपने आत्मियों से कहती है कि फ्रेजर तुमें चैसे ही नजर आए तुम उसको फॉरण से फायर कर देना अब वो लोग फ्रेजर को वहाँ पर ढूनी रहे थे तब ही हम नेट और विक्टर को देखते हैं जो एक कार के टिकी में छुप कर उस प्लेन में आ गए थे अब जब वो सभी लोग फ्रेजर को ढून रहे थे इस बात का फायदा उठा कर नेट और विक्टर उस मैप को चुरा लेते हैं इसके बात ब्रेट और फ्रेजर में भी फायरिंग साटो जाती है वो एक दूसरे पर फायर कर रही होती है विक्टर नेट से कहता है कि हमें मैप मिल चुका है इसलिए हमें चल्दी से पेराशूट लेकर यहाँ से जाना होगा यहाँ पर विक्टर पेराशूट लेकर चंप मार देता है मगर नेट वहीं पर रुक जाता है और ब्रेट से कहता है कि तुमने मेरे भाई को मारा था वो वहाँ के सभी कार्गों को पेराशूट से टैच करकर खोल देता है जिससे के प्लेट का सारा समान बाहर किरने लगता है वहाँ पर प्रेट के लोग नेट और विक्टर पर फायर करने लगते हैं तब ही वहाँ पर नेट का पाओ कार्गों में लगी बेल्ट में भस जाता है और वो उस समान के साथ ही बाहर हवा में उड़ने लगता है लेकिन वो बहुत ज़ादा कोशिश करने के बाद दुपारा से प्लेन में आ जाता है तब ही वहाँ पर फ्रेजर एक बड़ी सी कार को लेकर प्लेन से जम्प करने वाली थी वहाँ पर नेट भी खड़ा था अब कार्ग के साथ तो पारा से नेट भी नीचे गिर जाता है अब जब वो दोनों नीचे गिर रहे थे तब ही फ्रेजर नेट से कहती है कि चल्दी से पैराशूट खोलो लेकिन यहाँ पर तो नेट ने कोई पैराशूट लिया ही नहीं था अब वो दोनों हवा में ही उड़ रहे थे मगर तब ही चलती से नेट एक कारगो के पेराशूट को ओपन करता है और वो दोनों उस कारगो पर चले जाते हैं उस पेराशूट पर जाने के बाद वो दोनों समंदर पर लैंड करते हैं अब वो लोग एक बीच पर पहुँच गए थे, वहाँ पर पहुँचने के बाद वो एक होटल में स्टे करते हैं, उस होटल में जाने के बाद वो दोनों मैप को समझने की कोशिश करते हैं, लेकिन यहाँ पर फ्रेजर को तो कुछ भी समझ नहीं आती और वो अराम से जाकर स लिए हैं और विःसे को प्रव मिस को रहने लगता है और यह ने उस नोट पर गलट loकेशन को मैंचंग किया था और जो रीललोकेशन थी फिर नेटके पास थी नेक्सीन में हम देखते हैं के एक बोर्ट में उस लोकेशन पर पहुँचाता है जो एक आईलेंड की कुफा में था वहीं पर दूसरे तरफ प्रट ने भी नेट पर नजर रखी हुई थी वहीं पर नेट पानी में जम करकर स्विम करकर उस कुफा तक पहुँचाता है जहां पर वो दो बहुत बड़ी-बड़ी शिप्स को देखता है जिसको ढूनते हुए ना जान और ये देखकर नेट काफी ज़दा डर जाता है और पूछता है कि तुम यहाँ पर कैसे आ गए तो वो उससे कहता है कि क्या तुम भूल गए तुमेंने तो मुझे अपने जीपियस से कनेक्ट हिया था अब जब वो दोनों मिलकर उस खजाने को देखी रहे थे तब ही वहा जानती थी कि घजाने के साथ साथ उस शिप की कीमत भी करोडों में थी अब विक्टर और नेट उस शिप से बाहर आते हैं वो दोनों अब उस शिप को हाई चेक करने का प्लैन बनाते हैं वो वहाँ पर शिप के फ्रंट पर आते हैं और वहाँ पर सभी गार्ट से फाइट क लोगों पर अटेक करवाती है विक्टर प्रेट और उसके लोगों से बचने के लिए हेलिकॉप्टर को तेजी से उड़ा रहा था मगर यहां पर प्रेट तो उसके पीछे ही पढ़ गई थी इसके बाद प्रेट के लोग नेट के शिप पर आ जाते हैं वो सब उसका शिप भी एक पहाड़ी से टकड़ाता है और पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो जाता है मगर प्रेट वहां से बच जाती है और अब वो नेट के शिप पर चंप करती है वो नेट से कहती है कि जो मेरा नहीं हो सकता वो किसी का भी नहीं हो सकता और इतना बोल कर वो शिप के एंचर को सुमंदर में भैग देती है जिसकी वज़ा से शिप और हेलिकॉप्र आगे नहीं बढ़ पाते और विक्टर का सोने से भरा हुआ बैग भी नीचे गिरने लगता है वो अपने हेलिकॉप्र को आटो पाइलिट करकर उस बैग को बचाने जाता है उधर नीचे शिप प्रेट और नेट की आपस में फाइट हो रही थी नेट अप किसी तरह से बचते बचाते हेलिकॉप्र पर चलने की कोशिश करता है और उसके पीछे ब्रेट भी आ रही थी विक्टर यहां पर गोल्ड से भरे हुए बैग को सेक्रिफाइस कर देता है वो ब्रेट पर दे कर म है जिसकी वजह से अब उसकी deat हो जाती है और वो शेप वहीं पर टोट प्र तैटने लगती है नेट विक्टर से कहता है कि हम ये गोल्ड अब हासिल कर सकते हैं लेकिन विक्टर उसको मना तेता है कि अब ये सारा सोना कॉम्मिन का हो चुका है और वो लोग उसे लेने के लिए आ रही है जिसके बाद विक्टर दुखी होकर हेलिकॉप्र चलाने लगता है तो नेट उसे कहता है के दुखी मत हो और फिर वो एके करकर कोल्ड को अपनी पॉकिट से निकालने लगता है और वो दोनों खुशी-खु अभी भी जिन्दा था जो कि एक जेल में बंद था और इसके साथ ये मुवी यहीं पर एड़ हो जाती है